हेलो फ्रेंड स्वागरत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है विकास 3wantag आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप अपनी YouTube वीडियो में लाइक और डिसलाइक को कैसे हाइट कर सकते हैं कैसे चिपा सकते हैं लाइक और डिसलाइक को हाइड करने की ज़रूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि कभी-कभी हमारे वीडियो में लाइक की वजाए डिसलाइक ज़्यादा आने लगते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कुछ लोग हम से जलते हैं और हमें इरिटेट करने के लिए ऐसा करते हैं, तो हम इसे कैसे चुपा सकते हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ, साथ में मैं आपको कमेंट्स को हाइड करना भी सिखाऊंगा, क्योंकि कहीं बार हमारे चैनल पे वीडियो पे कमेंट्स जो होती हैं, वो आप मेरे चैनल के न्यूव हैं तो इसे प्लीज सब्स्राइब करें और नौटिफिकेशन बैल को भी ओन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली नहीं वीडियो की नौटिफिकेशन मिलती रहें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हुआ क्या तो आपको जैसे मेरी मुबाइल की स्क्रीन इस वीडियो की साइड में दिख रही होगी तो हमें यहान पर क्या करना है इसमें वाई ये स्टूदियो जो है आपका उसके अंदर एप्लीकेशन के अंदर जाना है तों मैं वाई फोन में ओपन कर लेता हूं आप अब देख सकते हैं यहां पर मेरी वीडियो काफी open हो गई है यहां पर यह मेरा dummy account है जिस्ते मैं आपको सिखा रहा हूं तो इसमें किसी पिए video पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यह यह से खुल जाएगी और यहां पर देख सकते हैं उपर हमें एक पैन का जो आइकन है वो दिखाई देगा एड़िट करने के लिए तो इसके उपर हमें क्लिक करना है आपने जैसे ही क्लिक करा हमारे सामने ये पेज ओपन हो गया इसमें आप देख सकते हैं बेसिक पर एड़ानस सेटिंग का ओप्षन है तो हमें एड़ान्स सेटिंग पर क्लिक करना हैं और यहां पर आप देख सकते हैं काफी सारी चीज़ें हैं जैसे केटिगरी दे रखी है लाइसेंस और ऑनर्शिप भी आप चेंज कर सकते हैं यहां से यह कमेंट्स का ओप्षन है और व्यूर्स can view rating for this video यह like और dislike का option होता है तो यहाँ पर hello comments के आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर यह blue icon जो है यह highlight और रखा है इसके उपर हम जैसे ही click करेंगे तो यहाँ से हमारी comments जो है वो off हो जाएंगी और उसके बाद ऐसी हम अगर इस पर click करेंगे नीचे वाले पर तो हमारी यह like और dislike आएंगे तो जरूर लेकिन आपको दिखाई नहीं देंगे ठीक है तो इस तरीके से उसके बाद इसको आपको यहाँ पर save कर देना है तो यह setting जैसी save होगी तो यहाँ पर आपके like और dislike भी दिखाई नहीं देंगे और comments भी दिखाई नहीं देंगी पर अगर आप चाहते हैं कि कुछ time बाद आपके like और comments दिखाई देने लगें तो आप एक दो घंटे बाद उन्हें फिर से unhide कर सकते हैं उसके लिए क्या करना है आपको दुबारा इसी edit वाले section में जाना है और इसमें बाद यहांपे advanced setting में जाना है उसके बाद आपको यहांपे यह लो comments के जो दिखाई दे रहा है इसके उपर click करके इसको on कर लेना है और ऐसे ही नीचे वाले को भी on कर लेना है और उसके बाद इसको यहांपे save कर लेना है ठीक है तो इस तरीके से आप अपने वी इस like को hide कर सकते हैं तो friends उमीद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो आपको अच्छी लगी हो तो इसे एक like जरूर करें और जाद से जादा share करें thank you